हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना, ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। साथ में टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों एक क्वेश्चन आ रहा था लगातार, ठीक है, तो अगर आप भी चाहते हो कि मैं आपके टॉपिक के ऊपर या आपके स्टॉक्स के ऊपर वीडियोस बनाऊं तो नीचे कमेंट कर दीजिए। अगर स्टॉक अच्छा लगेगा या बेकार लगेगा, कुछ उसमें अच्छा समझाने लायक होगा या मेरी खुद की लर्निंग के लिए होगा तो डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। एंड ये क्वेश्चन लगातार आ रहा था, ये स्टॉक एक रुपये वाले स्टॉक की बात नहीं कर रहा हूँ, GTL infra के बारे में नहीं है, Gtl Ltd के बारे में, ठीक है। जो स्टॉक चार सौ सत्तर रुपये से गिरकर एक रुपये तक आया, एक नेटवर्किंग शेयर आप बोल सकते हो, नेटवर्क सर्विस प्रोवाइड करवाता भी दिखाता हूँ आपको। और स्टॉक एक रुपये से ऑलमोस्ट आपका चौदह रुपये हो गया, ठीक है। इसलिए बोला जाता है सर Penny Stock में डेफिनेटली वेल्थ बन सकती है, लेकिन ध्यान रखो अगर ये वेल्थ मेक, वेल्थ क्रिएटर भी है तो ये डिस्ट्रॉयर भी कर सकता है, आपकी वेल्थ को डिस्ट्रॉय भी कर सकता है। इसलिए आपको रिस्क मैनेजमेंट हमेशा ऊपर रखना है, टॉप, टॉप में, उसके बाद आप कुछ भी चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। और हमेशा शेयर करता हूँ कि भाई आपको स्टॉक को कहाँ बाय करना, लॉजिकल तरीका निकालो, ठीक है। कभी भी कोई स्टॉक अगर ऊपर जा रहा है तो उसको पागलों की तरह ना फॉलो मत करो। एक लाइन बोलूँगा, स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स को चेज मत करो, वेट करो अपॉर्चुनिटी का। मतलब सपोर्ट के आसपास जितना हो सके बाय करो, रेजिस्टेंस के आसपास सेल करो। मतलब जब भी किसी स्टॉक का आरएसआई, अभी एक लाइव एग्जांपल के साथ दिखाऊंगा तो रह सकते हो अगर देखना वीडियोस, ठीक है। तो आरएसआई अगर अस्सी के ऊपर चले जाए, अस्सी के आसपास चले जाए, अस्सी के ऊपर चले जाए, तो भूल कर भी स्टॉक को ना हाथ मत डालना, हाथ जल जाएंगे, हाथ क्या जल जाएंगे, पूरे कपड़े उतर जाएंगे, ठीक है। बहुत लोग बोलेंगे सर अस्सी के ऊपर जाएगा तो भैया बहुत बार तो वो सौ बहुत ऊपर तक चले जाता है। भाई चले जाता होगा, दस में से एक स्टॉक जाता है, लेकिन हर स्टॉक नहीं जाता है, ठीक है। कपड़े नहीं जलेंगे, कपड़े उतर जाएंगे अगर अस्सी के ऊपर किसी स्टॉक को आपने हाथ डाल दिया, ठीक है। तो बात को समझो, इसलिए भूल कर भी गलतियां मत करना। ये लॉजिकल तरीका बताता हूँ। अब लोगों को सिर्फ पता पसंद क्या है कि भैया आप ना स्टॉक का नाम बोल दो जल्दी जल्दी, हम स्टॉक को कल बाय कर लें। भाई ऐसा काम नहीं होता है, सीखो ना भाई, कब तक रहोगे, समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक। रोज़ाना स्टॉक में ninety nine percent, eighty percent का माल लोग घर लेके जा रहे हैं। अब वो कौन होगा, रिटेल ही होगा भाई, सिंपल सी बात है। एफ आई आई और डी आई आई में इतना दिमाग है कि वो ये गलती नहीं करेंगे। उन्हें जहाँ गलती करनी थी एक रुपये और दो रुपये के लेवल्स में वो कर चुके हैं, ठीक है। अब वो चौदह रुपये के लेवल्स में गलती नहीं करेंगे। अगर उनको गलती दोबारा करनी है तो वो रिट्रेसमेंट का वेट करेंगे। रिट्रेसमेंट कुछ नाम की चीज़ होती है, मतलब जो चीज़ ऊपर जाती है वो नीचे गिरती गिरती है, ठीक है। अगर वो 80% नहीं गिरेगी, 90% नहीं गिरेगी, लेकिन कम से कम 50% तो गिरेगी। तो आप भी 50% गिरने का इंतज़ार करो ना, अगर आपको स्टॉक को बाय करना है, खुजली हो रही है बाय करने की बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो देखो मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत ज्ञान देना था जो बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक। तो आप देख सकते हो जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, Gtl Ltd लगातार अपर सर्किट में जा रहा है। एक साल का चार्ट अगर आप देखते हो तो भैया स्टॉक ने एक रुपये का लो भी लगाया है। नेक्स्ट चार्ट अगर आप देखोगे तो भैया तीन हज़ार रुपये का भी हाई लगाया इसने। मैं तो भैया चार सौ रुपये का देखा था बस, तीन हज़ार रुपये का भी हाई लगाया स्टॉक ने भाई साहब, तीन हज़ार रुपये का, ठीक है। तो भैया सारा समझो तीन हज़ार वाला चीज़ आपको एक रुपये मिल रहा है तो डेफिनेटली बाय करना चाहिए था ना, अगर करना है। अगर एक रुपये बाय नहीं किया तो कहीं और भी तो बाय कर सकते थे। कहाँ बाय कर सकते थे, कहाँ आपने अपॉर्चुनिटी मिस करी वो आपको बताऊंगा। और अभी क्या करना है आपको वो मैं आपको बता चुका हूँ, दोबारा गलती नहीं करनी है। अब गलती क्यों नहीं करनी है एक लाइव एग्जाम्पल के साथ दिखाता हूँ। और एक स्टॉक ऊपर क्यों भाग रहा है वो भी हम एक बार देख लेते हैं, ठीक है। साथ में स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड क्यों नहीं करना है वो भी एक बार जानने का प्रयास कर लेते हैं। सब कुछ इसके फंडामेंटल एनालिसिस में होता है। अगर आप एक बार फंडा कर लोगे ना, इसका फंडा मतलब इसके प्रॉफिट चेक कर लोगे, आपको खुद दिख जाएगा स्टॉक में कूड़ा है कुछ नहीं है। पहले बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस, ठीक है। अब दोस्तों आप देखते हो N S C B S C दोनों में कामकाज होता है, बढ़िया स्टॉक है यहाँ तक। तो करंट वैल्यू चल रहा है चौदह रुपये का। सब वैल्यू देखिए, बुक वैल्यू माइनस चार सौ बहत्तर। क्या कहने का मतलब है इसका? मतलब कि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है इसलिए चार सौ बहत्तर माइनस दिखा रहा है, ठीक है। हाई लो आप चेक चेक कर सकते हो, ऑल टाइम हाई कैश पर ट्रेड कर रहा है। एंड सबसे बड़ा नेगेटिव फैक्टर 99% के आसपास प्लेज होल्डिंग हो रखी है। अगर ये भी आपको अगर अच्छी नेगेटिव हो रखी है तभी स्टॉक का प्राइस ऊपर चला गया। मान लो बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, मैं बोल रहा हूँ दस में से एक स्टॉक होगा जो उसको फॉलो नहीं करेगा रूल को। अगर वो स्टॉक ऊपर चले जाता तो आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट को इस्तेमाल करते हुए एक अच्छी सी स्ट्रैटेजी डेवलप करने के बाद स्टॉक में एंट्री कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भैया आपको रिस्क रिवॉर्ड का ध्यान रखना है। अगर आप एंट्री कर रहे हो कम से कम वन से टू का रिवॉर्ड तो रखो, मतलब एक रुपये का अगर लॉस ले रहे हो तो दो रुपये का रिवॉर्ड रखो कि मैं दो रुपये से पहले नहीं निकलूंगा, ऐसा कुछ, ठीक है। और लोग गलती क्या करते हैं, उनका जो रिवॉर्ड होता है ना वो होता है पचास पैसे का, ठीक है, और जो उनका रिस्क होता है पाँच रुपये का Penny Stocks में। यही गलती वो करते हैं और इसी वजह से वो लास्ट में बोलते हैं Penny Stock में तो पैसा बनता ही नहीं है यार, बेकार होता है, चोर कंपनीज होती है, पैसा डूब जाता है, ऐसे कमेंट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये उन्हीं को पता है Penny Stock पैसा बन सकता है जिन्होंने बहुत मेहनत कर रखी है, अपना टाइम इन्वेस्ट किया है कि कैसे Penny Stock सेलेक्ट किया जाता है, रिसर्च करी है, ठीक है। बिहाइंड the देखो वीडियोस तो देखते देखते साथ में अपनी खुद की रिसर्च करते हैं चार्ट्स में, उसको अप्लाई कर करके जो चीज़ें मैं आपको बतलाता हूँ, अगर आप उसको चार्ट्स में अप्लाई करोगे, फंडामेंटल एनालिसिस ऐड करोगे और एक दो स्टॉक अपने खुद के निकालोगे तो आप ही खुद के स्टॉक्स निकालना स्टार्ट कर लोगे। बहुत लोग मुझे शेयर भी करते हैं, ठीक है, और मैं उनको बताता गाइड भी करता हूँ मेरे टेलीग्राम और ट्विटर और इंस्टाग्राम के माध्यम से, ठीक है। जैसे आपको पता है हर संडे मेरी क्लास भी होती है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो जो भी मुझे आता है छोटा मोटा ज्ञान वहाँ शेयर कर दे कर देता हूँ। जैसे आरएसआई का ज्ञान है, लगातार आप लोग मुझे बोले वीडियो बना दो, अरे मैंने प्राइवेट क्लास में क्लास दे चुका हूँ कि आरएसआई का मतलब क्या है, मतलब डेफिनेशन नहीं बताई है मैंने, कहाँ क्या करना है वो बताया है कि कहाँ एग्जिट करना है, कहाँ प्रॉफिट बुकिंग करना है, कहाँ एंट्री करनी है, प्रॉपर एक तरीके से, ठीक है, इसलिए बोला जाता है जो चीज़ें मैं आपको शायद यूट्यूब में बाद अपलोड करूँ, प्राइवेट क्लास में पहले बतला दूँ। तो भैया आ जाओ प्राइवेट क्लास में, इस वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक में, तभी आपको एनरोल मिल पाएगा प्राइवेट क्लास में। फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री फ्री का मतलब ये नहीं कि लंगर लगा हुआ है, फ्री का मतलब ये कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो मर्जी आपकी, अगर आपको आना है तो, ठीक है। फ्री समझ के मत आना कि फ्री मिल रहा है तो भैया बेकार मिलेगा। अरे भाई फ्री मिल रहा है, मेहनत करके बता रहा हूँ आपको। दस मिनट का वीडियो बनाऊंगा संडे की क्लास में, तो उसमें मेहनत लगती है, सोचा सोचना पड़ता है। सुबह उठता हूँ संडे को तो सबसे पहले ये दिमाग में आता है कि भैया क्या क्लास के लिए टॉपिक चूज़ करूँ, ठीक है। उसके बाद वीडियोस को आपको इंस्टाग्राम में मैसेज करना पड़ता है। सुबह आठ बजे से लेके ऑलमोस्ट एक बज जाता है, ठीक है, आठ से एक। इतनी मेहनत तो मैं अपने ये वाले जो वीडियोस बनाता हूँ उसमें नहीं लगती मेरी इतनी मेहनत जितनी उसमें लगती है, क्योंकि भैया वहाँ सोचना पड़ता है टॉपिक, क्योंकि टॉपिक तो आप मुझे देते नहीं कि भैया किसके ऊपर बनाना है, समझ गए। तो इसलिए बोला जाता है भाई मेहनत लगती है, फ्री में मत बोला करो कुछ भी, ठीक है। और आगे लेके चलते हैं स्टॉक में। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है, ठीक है, लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन लास्ट तीन क्वार्टर में कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो अचानक से बढ़ चुकी है, बढ़ ना प्रॉफिटेबल कंपनी बन चुकी है। अब क्यों प्रॉफिटेबल बनी है, ध्यान देने वाली बात यहाँ पर कंपनी अपने एक्सपेंस कट करे बस। अगर कंपनी अपने एक्सपेंस कट कर देती है तो वह प्रॉफिटेबल बन जाती है। हर कंपनी अगर अपने एक्सपेंस कट कर दे तो प्रॉफिटेबल बन जाएगी, ठीक है, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। एंड दोस्तों देखिए लगातार दस साल से कम ही लॉस मेकिंग है, ठीक है, अभी एक साल में प्रॉफिटेबल बनी है और इसी वजह से स्टॉक में आप बोल सकते हो छोटी तेज़ी देखने को मिल रही है बस, ठीक है। बात करते हैं कंपनी के रिजर्व की, नेगेटिव रिजर्व है, ठीक है। लोन कंपनी का एक सौ चौरानवे करोड़ के आसपास का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न दोस्तों देखिए बत्तीस परसेंट के आसपास मालिकों की होल्डिंग है जो प्लेज हो रखी है और लगातार अपनी होल्डिंग बेच भी रहे हैं कुछ जिनकी प्लेज नहीं है, ठीक है। और डी I की होल्डिंग दोस्तों देख सकते हो ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास है, लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं। एंड दोस्तों इस मूव में गारंटी बता रहा हूँ, ठीक है, लिख के ले लो। अभी इकतीस ये ना इकतीस इक्कीस पैंतीस है ना, अगले महीने अगले मतलब जब भी क्वार्टर अपडेट होगा ये जो उनके promote I mean D I I ये अपनी होल्डिंग निकाल देंगे और यहाँ जो आपको पब्लिक की होल्डिंग है वो बढ़ जाएगी। इसको आप ध्यान से देखना अगले कुछ महीनों में, ठीक है। अब बात करते हैं इसके चार्ट पैटर्न की। दोस्तों देखिए एक अच्छा you pattern का फॉर्मेशन किया है एंड यहाँ स्टॉक का एक रेजिस्टेंस एरिया है, डेफिनेटली इसको टेस्ट करने के बाद ये नीचे गिर सकता है कहीं भी, पंद्रह से अठारह रुपये के आसपास का तगड़ा वाला रेजिस्टेंस है, इसको टेस्ट करके नीचे गिर सकता है, ठीक। अब बात करते हैं स्टॉक में एंट्री के मौका कहाँ कहाँ मिले थे और हमें एंट्री क्यों नहीं करनी चाहिए थी, कहाँ करनी चाहिए थी, कैसे करनी चाहिए थी, वो देख लो एक बार, ताकि आपको फ्यूचर के जो स्टॉक्स आपको चूज़ करो तो उसमें आसानी हो जाए आपको चूज़ लेने में, मतलब ठीक। आप दोस्तों देखिए स्टॉक ने नब्बे पैसे का भी लो लगाया है, आठ रुपये का भी हाई लगाया है, ऑलमोस्ट चौदह रुपये का इसमें ट्रेड कर रहा है, ठीक। अब बात करते हैं एक सिंपल सी लॉजिकल स्ट्रैटेजी की, कहाँ भैया एंट्री कर सकते हैं। दोस्तों देखिए एक रुपये का लेवल्स था, अगर वहाँ करते हैं रिस्क रिवॉर्ड के साथ तो अच्छा खासा पैसा बनता। अब यहाँ आठ रुपये के लेवल्स में भी ब्रेकआउट हुआ था, यहाँ भी एंट्री मिल सकती थी अगर करना चाहते। अब दोस्तों देखिए बहुत लोग गलती क्या करते हैं, यहाँ लोग ना बाय करना चाहते हैं और यहीं स्टॉक लगातार अपर साइड में जाता है और आपको लालच देते रहता है और आप स्टॉक को एवरेज करते रहते हो, आपको लगता है कि चौदह वाली चीज़ ना अब चौदह सौ रुपये की हो जाएगी। ऐसा नहीं स्टॉक मार्केट में काम करता है दोस्तों। आपको सिर्फ एक सिंपल लॉजिक अप्लाई करना है आर एस I का। यहाँ पर अस्सी हुआ, स्टॉक धड़ाम से नीचे गिर गया ऑलमोस्ट। दोस्तों कि देखिए ये होता है रिट्रेसमेंट, आठ रुपये वाली चीज़ आपकी चार रुपये पाँच रुपये आ गई।
समझ रहे हो? तो यहाँ पर आपको एकुमुलेट करना है। देखिए यहाँ यहाँ पचास आर एस आया, यहाँ पे स्टॉक को एकुमुलेट करना स्टार्ट करो, धीरे धीरे करके क्वांटिटी बाय करो। जिस दिन हर स्टॉक गिरे स्टॉक को बाय करो, बाय करो, बाय करो, पचास के आसपास आर एस आते ही, ठीक है। और धीरे धीरे करके स्टॉक देखिए उठना स्टार्ट हुआ और दोबारा आर एस आपका अस्सी आ गया। अस्सी आती स्टॉक में बेचना स्टार्ट करो, ठीक है। अपना लॉजिक अप्लाई करो कि जब भी आर एस पचास है मैं एकुमुलेट करूँगा और मैं स्टॉक को फिर बेचूंगा कब, जब भी ऐसे अस्सी है। बहुत सिंपल सी स्ट्रैटेजी अप्लाई करो, पैसा बन जाएगा, ठीक है। और अस्सी आते स्टॉक में देखिए ये ऊपर जा रहा है, अब आपको लालच दे रहा है कि स्टॉक को बाय करो, बाय करो। एंड दोस्तों जैसे आप बाय करोगे स्टॉक धड़ाम से नीचे गिर जाएगा, इसलिए बोल रहा हूँ अब आपको करना क्या, आपको वेट करना अपॉर्चुनिटी का। हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट के आसपास बाय करो। अब सपोर्ट क्या बनता है स्टॉक का, आठ रुपये का लेवल सपोर्ट बनता है। जी हाँ दोस्तों, स्टॉक अगर पंद्रह रुपये बीस रुपये जाता है तो डेफिनेटली आठ रुपये के लेवल्स में दोबारा आएगा। वहाँ पर अगर आपको मौका मिलता है आप बाय करके स्टॉक को होल्ड कर सकते हो, ठीक है भाई। तो मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। जो मुझे समझाना था, जो ज्ञान देना था, I think आपको ज्ञान वो मिल गया होगा, वो लेसन मिल गया होगा कि आपको स्टॉक में क्या करना है, ठीक है। और हो सके तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, फेसबुक ट्विटर टेलीग्राम व्हाट्सएप जहाँ भी आप कर सकते हो। हाँ, एक क्वेश्चन और आता है कि अगर जिसने एक रुपये और पाँच रुपये के लेवल्स में बाई किया क्या करे। अरे भाई, जब भी हंड्रेड परसेंट का गेन Penny Stock में आए ना, तो सबसे पहले अपना कैपिटल बचाओ। कैपिटल बचाओ मतलब कैपिटल को विड्रॉ करो, उसको दूसरे Penny Stock में लगाओ और फिर रख, रखे रहने दो अपने प्रॉफिट को। प्रॉफिट को रखो गैम्बल करने के लिए। क्या पता वो जो आपने अभी जो प्रॉफिट रखा है वो क्या पता आपका हज़ार रुपये का स्टॉक हो जाए और क्या पता वो जीरो हो जाए। तो अगर जीरो हो गया तो भैया इमोशनलेस इन्वेस्टिंग हो गई, आपको दुख नहीं होगा। अगर हज़ार हो गया तो भैया बल्ले बल्ले, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी अप्लाई करो, डेफिनेटली पैसा बनेगा Penny Stock में। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, चलिए बाय बाय, गुड नाइट।